Hey everyone, welcome back to another lecture of recursion series. तो यार आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक और amazing problem which is called the N queens problem की, ठीक है। तो ये बड़ी ही इंटरेस्टिंग backtracking की प्रॉब्लम है एंड जो पुरानी प्रॉब्लम थी यानी कि नाइट टूर प्रॉब्लम, अगर आपने वो नहीं देखी तो प्लीज़ उसे चेकआउट करके आओ बिकॉज ये बहुत ज़्यादा रिलेटेबल लगने वाला है, ठीक है। एंड आपको भी समझ में आएगा कि हम जब कनेक्टिविटी की बात करते हैं तो coding करनी कितनी ईजी हो जाती है, ठीक है। तो बिना कोई टाइम वेस्ट के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये कह रहे हैं the N queen problem is the problem of placing n chess queens on an n cross n chess board so that no two queens attack each other, ठीक है। आपको थोड़ी सी चेस की नॉलेज होनी चाहिए, अगर नहीं तो मैं दे दूंगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। For example the following is a solution, ठीक है। ये चार क्वींस हैं, आपको चार बोर्ड पे प्लेस करना है, बड़े ही सिंपल कंडीशंस हैं इनके, इन्हें प्लेस करने की, ठीक है। तो कंडीशन क्या है, देखो क्वीन क्या करता है, जो आपकी क्वीन होती है, रानी होती है चेस में, उसके पास देखो क्या क्या ऑप्शन होते हैं, या तो वो डायगनली जा सकती है या तो वो, अ, आगे पीछे राइट लेफ्ट जा सकती है, ठीक है। तो अगर मेरे पास कोई क्वीन है, ठीक है, अ, इस चेस बोर्ड को ख़राब नहीं करते, बड़ी मुश्किल से बनाया है, वैसे बहुत अच्छा बना नहीं है बट स्टिल, ये देखो ये एक बोर्ड है, ठीक है, एंड ये मेरे पास कुछ ऑप्शंस हैं। अगर मेरी क्वीन यहाँ पे खड़ी है, ठीक है, तो यहाँ जा सकती है, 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 ठीक है, यहाँ जा सकती है, यहाँ जा सकती है। मतलब क्वीन के पास हर तरह की लाइबिलिटी होती है, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको एक N cross N chess board दिया होगा, हमारे एग्जाम्पल में फोर क्रॉस फोर है। आपको यहाँ पे कितनी क्वींस खड़ी करनी है, एग्जैक्टली एन क्वींस, ठीक है, यानी फोर क्रॉस फोर है तो मुझे फोर क्वींस यहाँ पे इस चेस बोर्ड पे प्लेस करनी है। किस किस, अ, टेक्निक से आपको प्लेस करनी है कि वो क्वींस एक दूसरे को अटैक ना कर पाए, ठीक है। तो अटैकिंग कंडीशन मैंने आपको दिखा दी। सिमिलर टू नाइट प्रॉब्लम आपको लग रहा होगा क्योंकि यहाँ पर भी आप देखो हमारे पास आठ ऑप्शन थे, वहां पर भी आठ ऑप्शन थे, ठीक है, बट वो मूव अलग तरीके से करता था, ये अलग तरीके से मूव कर रही है, ठीक है। तो अब मैं क्या क्या कर सकता हूँ, मेरे पास पॉसिबिलिटीज क्या क्या हैं, तो लेट्स ट्राई आउट, ठीक है। मैं यहाँ पे क्वीन प्लेस कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं दूसरी क्वीन कहाँ प्लेस करूंगा, देखो बड़ा ही कॉमन सेंस की चीज़ है ये कि मैं दूसरी क्वीन ऑब्वियसली इस पर्टिकुलर कॉलम में और कहीं प्लेस नहीं कर सकता बिकॉज वो अटैक हो जाएगी, एंड इस पर्टिकुलर कॉलम रो में नहीं प्लेस कर सकता बिकॉज अगेन वो अटैक हो जाएगी। तो मुझे पता चल गया कि जिस रो और कॉलम पे मैं हूँ उस वाले में तो मैं नहीं कर सकता। तो अब बड़ा ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि मुझे एक कॉलम या एक रो में खाली एक क्वीन डालनी है, ठीक है। तो ये चीज़, चीज़ बहुत ही सिंपल है, आपको समझ आ गई होगी। दूसरा मेरे पास क्या चॉइस रहती है, तो देखो रानी डायगोनल भी मूव करती है, ठीक है। हमने ये ऊपर और नीचे वाली कंडीशन तो देख ली, डायगोनल भी तो देखना पड़ेगा ना। तो हम क्या करेंगे, हम दूसरी क्वीन को यहाँ प्लेस कर देंगे। क्या हम यहाँ कर सकते हैं? नहीं कर सकते बिकॉज ये डायगोनली अटैक हो जाएगी पुरानी क्वीन से। क्या मैं यहाँ प्लेस कर सकता हूँ?
ऑब्वियसली मैं यहाँ प्लेस कर सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये पुरानी वाली जो क्वीन है ये इधर अटैक करेगी, ठीक है, डायगोनल की अगर मैं बात करूँ तो, बट ये वाला कॉलम सेफ है, ठीक है। अब बात करेंगे थर्ड क्वीन की, तो ऑब्वियसली मैं ना उसे इधर प्लेस कर सकता हूँ, ना इधर प्लेस कर सकता हूँ, अब ना इधर प्लेस कर सकता हूँ, ना इधर प्लेस कर सकता हूँ। तो इस तीसरे कॉल, इस तीसरे कॉलम में मैं कहाँ उसे प्लेस कर सकता हूँ? क्या मैं उसे यहाँ प्लेस कर सकता हूँ? नहीं, डायगोनल अटैक हो जाएगा, तो मैं उसे यहाँ भी नहीं कर सकता। क्या मैं उसे यहाँ कर सकता हूँ? नहीं, क्योंकि डायगोनल अटैक अगेन हो जाएगा। तो that means I can not possibly place a queen here, ठीक है। तो क्या N Queens Problem इधर नहीं सोल्यूशन देगी? देगी, बट आपने क्या मिस्टेक की, आपने ये वाली क्वीन को गलत प्लेस किया हुआ है। तो हम बैक ट्रैक करके जाएँगे और अगली पॉसिबिलिटी हम देखेंगे कि हम यहाँ पे क्वीन प्लेस कर सकते थे, करेक्ट। तो अब अगर मैं यहाँ प्लेस करता हूँ, ठीक है, तो अगेन कुछ कुछ पॉसिबिलिटीज होंगी। तो अब आपको क्वेश्चन का लॉजिक समझ में आ रहा है कि हमें क्या क्या अवॉइड करना है। हमें डायगोनल अटैक्स अवॉइड करने, ठीक है, and it should not be in same row and same column, same row and same column पे नहीं होना चाहिए। तो अगर ये चीज़ है, पुरानी कोई भी प्लेस्ड क्वीन के डायगोनल में नहीं आना चाहिए, उसके, उसको, उसकी सेम रो और उसके सेम कॉलम पे नहीं होना चाहिए, तो हम सोल्यूशन दे पाएँगे। तो बढ़िया, फैंटास्टिक। अब हम क्या करते हैं, फटाफट इसे एक बार ट्राई आउट करके देख लेते हैं, ठीक है, सारी पॉसिबिलिटीज ट्राई करते हैं एंड देखते हैं N Queens Problem हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो पहला ऑप्शन मैंने क्या किया, पहला ऑप्शन मैंने क्वीन को फर्स्ट प्लेस पे स्टोर कर दिया। दूसरा ऑप्शन मेरे पास कहाँ पे है, क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? नहीं। क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? नहीं। क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? बिल्कुल, मैं यहाँ पे ट्राई कर लेता हूँ, ठीक है। तीसरी क्वीन अब मैं कहाँ प्लेस कर सकता हूँ? क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? नहीं। क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? नहीं, डायगोनल अटैक है। क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? नहीं। पिछली वाली क्वीन का अटैक है। क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? बिल्कुल नहीं, अगेन डायगोनल अटैक है। That means ये गलत था, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इन सारे को इरेज कर देता हूँ क्योंकि हमने अभी ये पॉसिबिलिटीज नहीं देखी। क्यों? क्योंकि हम बैक ट्रैक कर गए। अब हमारे पास दूसरी क्वीन की ऑप्शन क्या थी यहाँ पे, ठीक है। अब थर्ड क्वीन मैं कहाँ प्लेस कर सकता हूँ? क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? नहीं। क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? बिल्कुल, तो मैं यहाँ पे क्वीन प्लेस कर देता हूँ, ठीक है। अब चौथी क्वीन मैं कहाँ रख सकता हूँ? क्या मैं यहाँ रख सकता हूँ? नहीं। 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 यहाँ क्यों नहीं रख सकता? इधर का अटैक है। इन तीनों जगह पे इसी ने अटैक कर दिया और साथ में ये भी है, सोने पे सुहागा, तो हम यहाँ भी नहीं कर सकते, ठीक है। That means ये जो थर्ड वाली क्वीन थी, ठीक है, जिसे मैंने प्लेस किया था गलत जगह पे, तो इसकी दूसरी जगह ढूंढते हैं, ठीक है। तो इसे मैं इरेज कर देता हूँ। इसकी दूसरी जगह क्या है? क्या ये यहाँ हो सकती है? नहीं। डायगोनल अटैक क्या यहाँ हो सकती है? नहीं, पीछे वाली क्वीन का अटैक हो जाएगा, ठीक है। तो इसे रब कर देते हैं, यानी कि ये भी गलत था, यानी कि ये भी ऑप्शन गलत था। क्या मेरे पास और कोई पॉसिबिलिटी बची है? नहीं, यानी कि हमें फिर से बैक ट्रैक करना पड़ेगा। इस बार हम सवाल उठा रहे हैं पहली वाली ही क्वीन पे, हम कह रहे हैं भाई तुम्हारी ही प्लेसमेंट गलत है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इसे भी इरेज कर देता हूँ। तो हम कहते हैं ठीक है, हम फर्स्ट वाली क्वीन को इस बार यहाँ प्लेस करते हैं, एंड ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें गायब हो जाएँगी जब आप बैक ट्रैक कर रहे होगे, ठीक है। मैं पहली क्वीन यहाँ प्लेस कर सकता हूँ, क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? नहीं। क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? नहीं। क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? नहीं। तो दूसरी क्वीन मैं यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ, करेक्ट। तीसरी क्वीन की बात करते हैं, क्या हम यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है, कोई अटैक नहीं हो रहा।
चौथी क्वीन की बात करते हैं, क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? नहीं। क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? नहीं। क्या मैं यहाँ कर सकता हूँ? परफेक्ट। तो हमारे पास सोल्यूशन आ गया। तो अगर आप ये सारे क्रॉसेस हटा दोगे तो आपको सोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। तो ये था N Queens problem का सोल्यूशन। तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, backtracking के थ्रू हम करेंगे। तो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करोगे? बहुत सिंपल है, मैंने आपको एक कंडीशन बताई थी backtracking की, जो हमने नाइट प्रॉब्लम में भी यूज की है, उसी कोड को मैं चेंज करूंगा, ठीक है, क्योंकि सेंस ऑफ कनेक्टिविटी आपको देना चाह रहा हूँ मैं इस वीडियो से, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या करना है, हमें क्या क्या चेक करना है। देखो सबसे पहले can I place it, can I place it, place what, place a new queen, can I place it. तो मैं क्या करूंगा, चेक करूंगा कि वो जो जगह पे मैं डाल रहा हूँ उस क्वीन को वो सेफ है या नहीं है। अगर वो सेफ है तो मैं प्लेस कर दूंगा, ठीक है, एंड नेक्स्ट क्वीन को ट्राई आउट करूंगा। अगर वो सेफ नहीं है तो मैं क्या करूंगा, इस स्टेप पे वापस आऊंगा और यहाँ पे क्या करूंगा, बैक ट्रैक वाला स्टेप करूंगा। तो ये सारी चीजें, ये सारा कॉन्सेप्ट हम ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है। उसी में इस कोड को कैसे डालना है वो आज सीखेंगे। दूसरी चीज, इस सेफ आप कैसे कैसे चेक करोगे, जब मैं किसी क्वीन को प्लेस कर रहा हूँ, ठीक है, तो आप देखो मैं कहाँ से फिल कर रहा हूँ। बड़ा ही इंपॉर्टेंट है ये चेक करना कि हम प्लेस कैसे कर रहे हैं, ठीक है। Let's suppose मुझे ये लास्ट वाली क्वीन को रखना है, तो मैं सेफ कंडीशन क्या चेक करूंगा। Let's say मैं इस वाली पोजीशन में प्लेस करना चाह रहा हूँ, तो मैं क्या क्या देखूंगा, मैं देखूंगा यार कि इस रो में क्या कोई और क्वीन है, अगर है तो I can not place it here, अगर नहीं है तो दूसरी कंडीशन क्या चेक करोगे, आप ये वाला डायगोनल चेक करोगे एंड then आप ये वाला डायगोनल चेक करोगे, ठीक है। तो अगर इधर कोई भी क्वीन है, एंड इसका ऑब्वियसली आपको एक केस लग रहा होगा, दिख रहा होगा कि अगर कभी भी हम बोर्ड के बाहर जा रहे हैं तो भाई रिटर्न कर जाओ, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, ये तीन चेक्स हमें लगाने होंगे कि क्या कोई मेरे पीछे लेफ्ट में तो नहीं है। अब हमें आगे चेक करने की देखो जरूरत नहीं, क्यों? क्योंकि हम कहाँ से फिल कर रहे हैं, हम पहली क्वीन को यहाँ रख दे रहे हैं, ठीक है, then हम दूसरी को यहाँ रख रहे हैं, तीसरी को यहाँ रख रहे हैं, मतलब आगे तो मेरे कोई है ही नहीं, तो आगे वाली कंडीशन चेक ही नहीं करनी। अगर आप इस एग्जाम्पल पे देखो तो मैं क्वीन को इधर प्लेस कर रहा हूँ, तो ये एरिया तो साफ है, ठीक है, इधर तो बाद में प्रॉब्लम्स आएंगी, अभी वाली प्रॉब्लम खाली तीन ही है। दिखा आपको तीन प्रॉब्लम्स, एक दो तीन, तो ये तीन चेक आप लगा दो, आपका काम हो जाएगा, करेक्ट। तो अब इसे फटाफट कोड कर लेते हैं, ठीक है। हम क्या कोशिश करें, एन, एन हमारा बेस केस क्या होगा, रुकना कब है, बहुत इंपॉर्टेंट। आपने पहला क्वीन यहाँ प्लेस किया, दूसरा क्वीन यहाँ प्लेस किया, तीसरा यहाँ प्लेस किया, चौथा यहाँ प्लेस किया, तो जब पांचवें क्वीन की बारी आएगी तो आप बोर्ड के बाहर चले जाओगे। That means ये अगर हम इंडेक्सिंग के मामले में देखें तो 0 1 2 3 4, ये फोर्थ इंडेक्स है, यानी कि मैं कह सकता हूँ कभी भी मेरा कॉलम, अगर मैं रो-, जितने कॉलम मुझे क्वेश्चन में दिए थे मैं उसी कॉलम को चेक कर रहा हूँ, यानी कि मैं लास्ट कॉलम प्लस वन को चेक कर रहा हूँ, यानी कि एन क्रॉस एन है तो मैं एंथ कॉलम को अगर चेक कर रहा हूँ, that means मैंने ऑलरेडी चार क्वीन प्लेस कर दी है। बड़ा ही सिंपल कॉन्सेप्ट। दूसरी चीज, अगर माइनस वन का केस है, माइनस वन मतलब मुझे आंसर ही नहीं दे रहा यार, मुझे, मुझे आंसर मिल ही नहीं रहा। जैसे कि आपने देखा अगर मैं इसे एक हटा दूं शायद कॉलम, तो I guess इसका आंसर नहीं आएगा थ्री क्रॉस थ्री में। I am not sure, I मैं भूल गया हूँ, बट शायद थ्री क्रॉस थ्री में आंसर एग्जिस्ट नहीं करता है। तो let's say three cross three में आंसर एग्जिस्ट नहीं करता है, तो अब आप उस केस में इस कॉलम पे तो पहुंचोगे ही नहीं, ठीक है। तो अब आप रिटर्न कैसे करोगे, what will be your base case? तो अगेन बहुत सिंपल है, क्यों? क्योंकि देखो मैंने पहली क्वीन यहाँ प्लेस की थी, देन मैंने सारी पॉसिबिलिटीज ट्राई आउट की। जब मैं बैक ट्रैक कराया तो मैंने यहाँ प्लेस की, जब मैं बैक ट्रैक कराया तो मैंने यहाँ प्लेस की, जब मैं बैक ट्रैक कराया तो मैंने यहाँ प्लेस की। अब जब मैं बैक ट्रैक करूंगा तो अगेन मैं फोर्थ, फोर्थ रो पे प्लेस करने चला जाऊंगा, ठीक है। तो हम अगर इस चीज को इनसाइड अ लूप करें, ठीक है, मतलब कैसे समझा देता हूँ आपको। मैं एक फॉर लूप में ये रो है, ठीक है, रो जीरो से लेकर के एन तक, ठीक है, ये फॉर लूप है। एंड इधर हमारी वो जो तीन कंडीशन की इज सेफ देन प्लेस, ठीक है, recursion कॉल, बैक ट्रैक, ये सब यहाँ हो जाएगा। जब आप फॉर लूप के बाहर आओ तो आप सीधा कह दो रिटर्न फॉल्स। क्यों? अगर आप चारों रो में प्लेस ही नहीं कर पाए, ठीक है, तब तो मतलब भैया फॉल्स है। आप चारों रो क्या रिप्रेजेंट कर रही कि यार आप इधर ही पहली क्वीन को ही नहीं प्लेस कर पा रहे हो। पहली क्वीन को कब आप नहीं प्लेस कर पाओगे? क्योंकि आप बैक ट्रैक करते हुए पीछे आ रहे हो, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। एंड ये नाइट टूर प्रॉब्लम के जैसा ही है, तो बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एक सेंस ऑफ कनेक्टिविटी होगी, अभी जब हम कोड करेंगे तो वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो बिना कोई टाइम इसके से कोड करना स्टार्ट करते हैं। ओके, तो आपको स्क्रीन पे कोड दिख रहा होगा, एग्जैक्टली सेम कोड है पुरानी वीडियो से, नाइट टूर प्रॉब्लम का कोड है ये। इसे मैं चेंज कर देता हूँ, इसे हम कहते हैं N queen problem. By the way आपको ये सारे कोड हमारी गिटहब रिपोजिटरी पे मिल जाएंगे, ठीक है। एन क्रॉस एन लेते हैं, वहां पे हमने माइनस वन कराया था, ठीक है। क्या यहाँ जरूरत है? नहीं। क्यों? क्योंकि जब हम क्वीन प्लेस करेंगे, मैं क्या कह रहा हूँ कि जब कोई प्लेस एम्प्टी होगा तो हम उसे जीरो से डिनोट करेंगे, अगर क्वीन प्लेस कर दी है तो उसे हम वन से डिनोट करेंगे, करेक्ट। ये चीज़ क्लियर है ना हमारे अंदर? तो बस यही करना है। अब इनिशियली हमारा एरे जीरो पे ही होता है, ठीक है। अब आप चाहो तो प्लेस एंड प्लेस को माइनस वन एंड जीरो से देख सकते हो, जो भी कंडीशन है ये आसान है बेसिकली, ठीक है। जीरोथ मूव, हमने नाइट को वहां पे जीरो पे रखा था क्योंकि हमारे पास कंडीशन क्या थी कि हमें जीरोथ रो जीरोथ कॉलम से ही स्टार्ट करना है, टॉप लेफ्ट, टॉप लेफ्ट वाली सेल से स्टार्ट करना है। यहाँ ऐसी कोई कंडीशन है नहीं, आप चेक कर रहे हो ना कहीं भी प्लेस कर सकते हो कि नहीं, करेक्ट। देन अगर हमें सोल्यूशन मिलता है, सोल्यूशन इक्वल इक्वल ट्रू, तो print solution, otherwise solution does not exist. बड़ी नॉर्मल चीज है, बट यहाँ पे कुछ कुछ कीवर्ड्स मैंने लिखे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या फंक्शन कॉलिंग हुई थी, तो यहाँ पे सॉल्व था I J solution N moves. वहां पे आपको मूव्स ट्रैक करने थे, यहाँ पे आपको मूव्स ट्रैक नहीं करने। तो मैं कह सकता हूँ मूव्स वाला तो हम हटा ही देते हैं, एन हमें जरूरत है, सोल्यूशन हमें जरूरत है, और हमें रो की जरूरत नहीं है, हमें कॉलम की जरूरत है, क्योंकि आपने देखा हमारी बेस केस जो कंडीशन है वो डिपेंडेंट है। रो के केस में हम फॉर लूप यूज कर रहे हैं और कॉलम के केस में हम रिकर्सिव फंक्शन डाल रहे हैं, ठीक है, क्योंकि N queen N columns, simple logic, ठीक है। अब यहाँ पे प्रिंट कर लेंगे, प्रिंट सोल्यूशन नहीं छेड़ते, एज इट इज आ जाएगा, ठीक है। इस सेफ, अब इस सेफ में मैंने आपको कुछ कंडीशंस बताई थी, बस इसे अभी दो मिनट रुक के कोड करते हैं, ठीक है। सॉल्व वाला देख लेते हैं पहले। तो मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए इंट Uh, मैं मेरा करंट कॉलम कौन सा है, ठीक है, जीरोथ कॉलम होगा इनिशियली ऑब्वियसली, और हमारे पास सोल्यूशन होना चाहिए, एन होना चाहिए। We are not requiring any moves here, कोई मूव ट्रैक करने की ज़रूरत नहीं है। अब जब आपका, अ, जो भी कॉलम है, बेस केस क्या होगा, जब भी, भी कोई भी column greater than equal to N हो जाए, या आप इक्वल इक्वल एन भी ले सकते हो, ठीक है, मैंने बहुत बार बता दिया है, आप कुछ भी ट्राई करो, ये थोड़ा सेफ ऑप्शन होता है। देन हम रिटर्न ट्रू कर देते हैं। अब ये डी एक्स डी वाई ये समझाया था मैंने आपको, recursion कॉल्स किस तरीके से अवॉइड कर सकते हो, बट यहाँ अवॉइड नहीं करते, सीधी सीधे सीधे कोड करते हैं नॉर्मली। अब ये के क्या है, ये बेसिकली मेरे रोज है, तो मैं इसे स्मॉल are से डिनोट करता हूँ, ठीक है, स्मॉल are से डिनोट करता हूँ। और यहाँ पे या स्मॉल are क्यों, रो ही ले लेते हैं ना, कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए लाइफ में, रो रो रो, करेक्ट। तो हमारे पास एन रोज है, हम उतने रोज पे ट्रैवल करेंगे। नेक्स्ट वैक्स की कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्यों? क्योंकि हम अभी करंट कॉलम के, देखो अब हम पहले कॉलम के पहले सेल पे हैं, ठीक है, तो यही काम हुआ है यहाँ पे, R is equal to zero, यानी जीरोथ कॉलम जीरोथ रो। हम वहाँ पे चेक करेंगे क्या is if it is safe to place और नॉट। तो इधर मुझे ऑब्वियसली रो पास करनी पड़ेगी, ठीक है, अ, एक मिनट, ये कैसा था, इसे सोल्यूशन चाहिए नेक्स्ट टाइम, मतलब रो था शायद, तो इधर हम रो पास कर देते हैं एंड कॉलम में हम कॉलम पास कर देते हैं, बाकी ऊपर अभी सही कर लेंगे जो भी चेंजेस होंगे, ठीक है। इस सेफ फंक्शन पे आप अभी ध्यान मत दो, उसे हम सही करेंगे। अगर म-, मैं कहता हूँ कि अगर प्लेस करना सेफ है तो क्वीन को अपने प्लेस कर दो सोल्यूशन में, तो कहाँ पे प्लेस करना है, रो एंड कॉल, ठीक है। प्लेस की कंडीशन मैंने आपको क्या बताई, वन मतलब क्वीन प्लेस है और जीरो मतलब क्वीन प्लेस नहीं है, ठीक है। अब if you can solve it completely return true, ये बड़ा ही सिंपल, तो सॉल्व को हमने पास करवाया है, अ, कॉलम सोल्यूशन एंड एन, तो यहाँ पे पास कर देते हैं सिंपल सा कॉलम, अ, कॉलम। अगली बार हम क्या चेक करेंगे, कॉलम प्लस वन पे चेक करेंगे, सोल्यूशन एन मूव्स, ठीक है। तो बेसिकली अगर आप प्रेजेंट कॉलम में प्लेस कर पा रहे हो तब आप नेक्स्ट कॉलम में जाओगे, ठीक है। तो हमने यही कहा कि solve column plus one comma solve comma N, ये बेसिकली recursion कॉल है सेम फंक्शन को कि भाई अगर तुमने पहले कॉलम में क्वीन प्लेस कर दी है, सेम काम तुम आगे वाले कॉलम में करो। और कभी भी हमें ट्रू मिलता है, ठीक है, हमें ट्रू कब मिलेगा, जब हम सक्सेसफुली प्लेस कर पाए, बेस केस में हमने लिखा हुआ है। कभी भी हमें ट्रू मिलता है इसका मतलब हमारा आंसर आ चुका है, तो आगे कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये बेसिकली बुलियन वाला है कि यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं कि हम प्लेस कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। अब यार ये, अ, बड़ा ही इंटरेस्टिंग चीज़ है कि यार एल्स केस में लिखें या फिर ना लिखें। तो बेसिकली, अ, मैं आपको बता दूं, शायद मैंने लास्ट वीडियो में पता नहीं ये चीज़ कवर की थी कि नहीं की थी। अगर आप एल्स में नहीं भी लिखोगे तो भी ये चल जाएगा। इसके पीछे रीज़न क्या है कि देखो अगर ये इफ ट्रू है, मतलब इफ वाला चल रहा है तो एल्स नहीं चलता, अगर इफ वाला चल रहा है तो रिटर्न ट्रू, हम नीचे जा ही नहीं रहे, और अगर एल्स है तभी हम नीचे आ रहे हैं, ठीक है। तो मतलब अगर आप ट्रू ही खाली लिख दो, इस एल्स को हटा भी दो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपका कोड चलेगा। एंड अगर आप लिखे रहने दोगे तो भी चलेगा, ठीक है। तो इसकी कोई टेंशन मत लेना यार, ठीक है। इसे आप कैसे भी कोड कर सकते हो। बेसिकली अगर इफ वाली कंडीशन सही है तो आपका प्रोग्राम यहीं से एग्जिट कर जाएगा, नीचे आएगा ही नहीं। और अगर इफ वाली कंडीशन गलत है तब नीचे आएगा। तो अब एल्स लिखो या ना लिखो, वो तो नीचे आ ही रहा है गलत वाले केस में, ठीक है। तो इस तरीके से। और मैंने आपको बताया था जब लूप खत्म हो रहा है तो भाई सिंपल सा रिटर्न फॉल्स, ठीक है। तो ये कंप्लीट होना चाहिए I guess, call plus one वगैरह सब कर लिया हमने, ठीक है। अब इस सेव फंक्शन कोड कर लेते हैं थोड़ा सा। सोल्यूशन आई जे, आई जे का थोड़ा सा नाम चेंज करते हैं। ये आई है हमारा रो, ठीक है, जे है हमारा कॉलम। मीनिंगफुल नेम्स इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अब यहाँ पे देखो, अब मैंने आपको बताया था तीन केस चेक करना है। पहला केस चेक करते हैं लेफ्ट साइड कोई है या नहीं है, ठीक है। तो लेफ्ट साइड ऑफ रो, ठीक है। ये कैसे चेक करोगे आप, लिखो for int I equal zero, ठीक है, I is less than col I plus plus, ठीक है। और यहाँ पे हम करेंगे कभी भी इफ मेरा जो सोल्यूशन है सेम रो में, मैं रो नहीं चेंज कर रहा हूँ, सेम रो में अगर जीरो से लेकर के करंट कॉलम तक, ठीक है, क्योंकि आगे तो कोई है ही नहीं, मेरे तक अगर कोई भी क्वीन प्रेजेंट है, वो कैसे पता चलेगा, हमने क्वीन पे वन लगा दिया, जहां भी क्वीन है वहां पे वन है। अगर हमें कोई भी क्वीन मिल रही तो यार रिटर्न फॉल्स, हम इसे इस रो में प्लेस नहीं कर सकते, ठीक है। अगर ये ट्रू है तो हम क्या चेक करेंगे, अब दोनों डायगोनल कंडीशन, तो पहले चेक करते हैं अपर डायगोनल, अपर भाई साहब अपर डायगोनल, ठीक। तो अपर डायगोनल कह रहा है कि यार फॉर ले लो फिर से, ठीक है, इंट ले लो, आई ले लो, कहाँ से चेक करना है, इस रो से, ठीक है, J is equal to col। आप इस तरीके से मल्टीपल वेरिएबल्स एक सिंगल फॉर लूप में यूज कर सकते हो। नेस्टेड लूप मत चला देना, अगेन बड़ा मतलब परेशान हो जाओगे, नेस्टेड लूप नहीं चलाना है यहाँ पे, क्योंकि नहीं तो आपका रो रुका रहेगा कॉलम के लिए। हमें क्या करना है, डायगोनल कैसे वर्क करता है मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये सिंपल सा एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। और लेट्स सपोज ये वाली सेल है टू कॉमा टू, ठीक है, सपोज करो, ठीक है, तो इसके पीछे वाली क्या होगी वन कॉमा वन, इसके आगे वाली क्या होगी थ्री कॉमा थ्री, ठीक है, इसके पीछे और क्या होगा जीरो कॉमा जीरो, मतलब दोनों में हम माइनस वन करते जा रहे हैं, ठीक है, अपर डायगोनल केस में। लोअर डायगोनल के केस में क्या हो जाएगा, ये वाला कौन सा रो हो गया, ये तो हो गया यार थर्ड रो, बट आपकी कॉलम कौन सी है, कॉलम तो वन ही है ना, तो थ्री वन, ठीक है। देन अगला होता है फोर जीरो, उसके बाद होता है फाइव माइनस वन, ठीक है। तो आपका क्या हो रहा है इस केस में हो रहा है I minus one, J minus one, और इस केस में हो रहा है I plus one, J minus one, ठीक है। तो basically I is your row and J is your column, ठीक है। तो इस तरीके से हम कर रहे हैं।
तो इसी चीज़ को यहाँ पे लिख लेते हैं फटाक से कि भाई अपर डायगोनल में आप क्या चेक करोगे, I current row current column पे आ गए, ठीक है, I greater than equal to zero and, and बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोनों डायगोनल के केस में एंड लगाना ज़रूरी है, J is greater than equal to zero, ठीक है। तो क्या करो, अपर डायगोनल जा रहे हैं, क्या करेंगे हम, आई माइनस माइनस, ठीक है, दूसरा क्या हो जाएगा, जे माइनस माइनस। तो अब हम चेक कर लेंगे, सेम अपना यही पुराना if else copy कर लेते हैं भाई कि अगर इस रो कॉलम में कोई भी क्वीन है तो हम यहाँ पे प्लेस नहीं कर सकते। यानी ये क्या हो गया, ये हो गया आई, ये क्या हो गया जे, ठीक है। सिमिलरली हम लिख लेते हैं कोड हमारे लोअर डायगोनल के लिए, इधर कहते हैं पेस्ट, ठीक है। लोअर डायगोनल क्या कहता है, लोअर डायगोनल कहेगा भाई कि हम करंट रो करंट कॉलम पे हैं। अब आपका रो कैसे जाएगा, अब आपका जो आई है वो ल-, होना चाहिए लेस देन एन, ठीक है, एंड जो आपका जे है वो ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो। क्यों? क्योंकि आपका रो नीचे नीचे जा रहा है बट कॉलम क्या जा रहा है, कॉलम खिसकता जा रहा है पीछे, ठीक है। तो आई तो प्लस प्लस हो रहा है, रो बढ़ रहा है बट कॉलम कम होते जा रहा है, ठीक है। तो अगेन यही वाला केस यहाँ भी चलेगा, और अगर इसमें से एक भी रिटर्न फॉल्स नहीं होता है तो फाइनली हमारे पास रिटर्न ट्रू तो है ही, करेक्ट। तो अब I think ये कोड कंप्लीट है, ठीक है। एक बार रन करा लेते हैं, स्टिल मुझे लग रहा है कि मे बी शायद कुछ गड़बड़ हो, तो उसे हम ऑनगोइंग देख सकते हैं। यार चल तो गया, पर ये माइनस वन कहाँ से आ गए इसमें? <laughs> माइनस वन मैंने कहीं पे पॉपुलेट कर रखा है क्या? ओ भाई साहब, तो यहाँ पे आपको माइनस वन दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये तरीका इसलिए कॉपी पेस्ट वाला थोड़ा सा कनेक्टिविटी ढूंढते ढूंढते हमारा कट भी जाता है कभी कभी, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे हम वन और माइनस वन लेके चल रहे थे, यहाँ तो ज़ीरो था ना अनप्लेस मतलब। तो ये देखो आपकी क्वीन आ गई, बिल्कुल सेम वही आंसर जो हमने ऊपर सॉल्व किया था। इसे, अ, जूम कर देता हूँ एक सेकेंड, ये रहा, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ कि एल्स वाला केस काम करेगा। अगर आप सोच रहे हो कि भैया ने काट दिया हमारा, ठीक है, कनेक्टिविटी बोल बोल के, ऐसा कुछ नहीं है। ये देखो, इसे करते हैं कट, इसे करते हैं पेस्ट, ये फिर भी चलेगा, ठीक है। कॉमन सेंस की बात थी। अ, मैंने पिछली वाली वीडियो देखो यार, जब हम फाउंडेशन पे होते हैं ना तो हम बेबी स्टेप्स चलते हैं। देखो सेम आंसर आ रहा है, ठीक है, कोई आंसर में चेंज नहीं। जब हम फाउंडेशन पे होते हैं तो हम बेबी स्टेप्स चलते हैं, उसके बाद तो आपका गेम है, आप कैसे भी खेलो, ठीक है। तो वही तरीका है, हमने वहां पे देखा कि एल्स, अब ये तो नीचे आ ही रहा है, दोनों केस में आएगा। पुरानी वीडियो में भी आप यार इस एल्स को हटा दोगे परफेक्टली चलेगा, ठीक है। तो बेसिकली ये थी हमारी N Queens Problem, ठीक है। अब इसका एक और वेरिएंट होता है, वो होता है कि यार ऑल पॉसिबिलिटीज आप कैसे निकाल सकते हो, ठीक है। मतलब कि एक आंसर तो ये है, दूसरा आंसर क्या होगा, दूसरी वाली मैट्रिक्स भी प्रिंट करो, तीसरी भी प्रिंट करो। तो उसमें आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, जहां आपने ये इक्वल इक्वल ट्रू लिखा है ना, बस इसे हटा देना, ठीक है। और कोड करने जाएंगे तो बड़ा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको एक बस एक ओवरव्यू दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये बेसिकली सारे if else हट जाएंगे, तो ये इस तरीके से कुछ आ जाएगा, ठीक है। एंड आप आंसर कहाँ सेव करोगे, हम जो यहाँ पे, अ, रिटर्न फॉल्स वगैरह कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे कुछ नहीं होगा, इसे हम कमेंट कर देंगे, ठीक है। इसे रिटर्न ट्रू से हटा देंगे, इधर बूलियन की जगह पे हम वॉइड ले लेंगे, ठीक है।
ये मैं पूरे चेंजेस नहीं करके दिखा रहा हूँ, बस आपको बता रहा हूँ, ठीक है। हमारे पास यहाँ पे क्या होगी, एक होगी मेन लिस्ट, ठीक है, एक होगी सब लिस्ट, ठीक है, सब लिस्ट। और आप क्या करोगे, आप हमेशा कहोगे main list dot add sub list, ठीक है। इस तरीके से आप कुछ काम करने वाले हो तब आपका काम हो जाएगा, ठीक है। एंड अभी भी इसमें कंप्लीट नहीं है। अब आप सब लिस्ट कैसे बनाओगे, सब लिस्ट बनाने के लिए जैसे हमने यहाँ पे एक matrix ली थी, ठीक है, तो आप यहाँ पे फाइनली आकर के चेक कर सकते हो इस लूप में, ठीक है। क्या चेक करोगे, हम बड़ा ही सिंपल काम, देखो ये आंसर, देखो आंसर क्या आ रहा है। तो पहले कॉलम में आप कहाँ प्लेस कर रहे हो, सेकेंड रो पे, दूसरे कॉलम में फोर्थ पे, फिर फर्स्ट पे, फिर थर्ड पे। तो ये ले दे करके कैसा आ जाएगा, ये आ जाएगा टू फोर, ठीक है, वन एंड थ्री। तो ये आपका पहला आंसर हो गया। ऐसे ही और पॉसिबिलिटीज भी होंगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम बेसिकली यहाँ पर एक लूप लगा सकते हैं, हम चेक कर सकते हैं जिस भी कॉलम की जिस भी रो पे वन है उसका उसका हमें रो नंबर दे दो। तो दूसरा रो, चौथा रो, पहला रो, एंड इस चीज़ को हम एक सब लिस्ट में स्टोर करेंगे, उस चीज़ को हम एक मेन लिस्ट में स्टोर करेंगे, अगर आपको सेम कोड से करना है। अदरवाइज आप इस सोल्यूशन की जगह पे नॉर्मल सब लिस्ट ले लो, उस पर ही अपेंड करते जाओ, वैसे खेलते जाओ, आपकी मर्जी है। अब आप कैसे भी खेल सकते हो, आपका प्ले ग्राउंड है, ठीक है। तो basics कवर्ड है और प्रॉपरली समझा दिया मैंने, ठीक है। इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यार आप कमेंट करना। और एक चीज़, एक और बात मैं बता दूं, फिर से बहुत बार बोला है, इस सीरीज में हम खाली recursive solution, backtracking, DFS, pruning, इस सब की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। और भी एफिशिएंट तरीके हैं इस सोल्यूशन को लिखने के लिए, लेकिन मैं आपको प्रॉपर रिकर्सिव backtracking वाला सोल्यूशन समझा रहा हूं, क्योंकि ये आ गया तो आपको फिर बहुत कुछ आ जाएगा, ठीक है। तो बस यार ये था आज की वीडियो में, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।